नमस्कार साथियों। साथियों, एक बहुत ही लेटेस्ट जजमेंट के बारे में हम आपको बताएँगे राघव राम बनाम रेवेन्यू बोर्ड ऑफ उत्तर प्रदेश कि पुत्र वधू को ससुर की संपत्ति में अधिकार मिलेगा और वो अधिकार पुत्र वधू ने अगर दूसरी शादी भी कर ली तो कोई भी नहीं छीन पाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश है, ठीक है। ये ये आदेश है राघव राम बनाम बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। अब देखिए, एक चीज मैं आपको बता दूँ, यदि आप एक आदेश, ये आदेश अच्छा लगे और आदेश की आप कॉपी लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट लेके, कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया गया है। अगर आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं, इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं, या मान लीजिए उत्तर प्रदेश में जमीन खरीद रहे, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना चाह रहे हैं कि जमीन सही है कि नहीं, उस पर कोई विवाद तो नहीं, डबल रजिस्ट्री तो नहीं, तो ये सारी सुविधाएँ ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथियों यहाँ पे देखिए, उत्तराधिकार पुनर्विवाह का प्रभाव, यानी कि अगर उत्तराधिकार पाने के बाद उस महिला ने दूसरी शादी कर ली, तब पुत्रवधू ने ससुर की मृत्यु पर संपत्ति को उत्तराधिकार में पाया था। देखिए ये नियम है कि अगर ससुर मर गए, ठीक है ना, और उसका पति जीवित नहीं है, तो उस जो भी महिला है, ठीक है ना, उसे हिस्सा मिल जाएगा, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए ससुर है, ठीक है, ससुर का पुत्र भी नहीं है, तो ससुर के मरने के बाद वो प्रॉपर्टी जो है ससुर की अगर विधवा है तो उसे मिलेगी, विधवा नहीं है तो बहू को मिल जाएगी। अब अधिकार है आपका, उत्तराधिकार में पाया कि संपत्ति को उत्तराधिकार पाने के बाद उसने पुनर्विवाह कर लिया। अब अगर पुत्रवधू चाहे पुनर्विवाह करती है, दूसरी शादी करती है, तो प्रश्न यह है कि क्या पुत्रवधू बाद में पुनर्विवाह करने के पश्चात अपने अधिकार से वंचित हो जाएगी, यानी कि जो उसे अधिकार मिला है उसे वंचित कर दिया जाएगा। यह धारित किया गया कि वह अपने ससुर की मृत्यु पर अपने निहित अंश के बाद में पुनर्विवाह के आधार पर वंचित नहीं की जा सकती। आ, सीधी बात साथियों ये है कि अगर मान लीजिए ससुर एक्सपायर हो गए और अगर जो विधवा पुत्र वधू है उसके नाम प्रॉपर्टी आ गई, ठीक है, तो वो कहीं भी शादी कर ले, जो उसे हिस्सा मिल चुका है वो मिल चुका है। इसी प्रकार से पत्नी, पति और पत्नी पर लागू होता है। मान लीजिए पति एक्सपायर हो गया और पति की संपत्ति उस विधवा पत्नी को मिल गई, फिर पत्नी चाहे शादी दूसरी कर ले, वो संपत्ति मिल गई सो मिल गई, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए, पुनर्विवाह के आधार पर वंचित नहीं की जा सकती यदि ससुर की मृत्यु पुत्रवधू के रूप में संपत्ति को उत्तराधिकार में पाने के बाद पुनर्विवाह कर लेती है, पुनर्विवाह कर लेती है, तो वह पुनर्विवाह के आधार, एकमात्र आधार पर अपने ससुर की मृत्यु पर उत्तराधिकार में प्राप्त अधिकार करने से वंचित नहीं होगी। यानी कि साथियों, अगर पति मर गया, संपत्ति मिल गई, ससुर मर गए, संपत्ति मिल गई, तो चाहे दूसरी शादी कर लो, चाहे कहीं भी आप जा रही हो, संपत्ति से वंचित आपको नहीं किया जाएगा। अब देखिए साथियों, अगर मान लीजिए आपका उत्तराधिकार या किसी भी टॉपिक पर आप लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं, ठीक है, तो ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया गया है। और इस आदेश की अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लीजिए और पीडीएफ ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया गया साथियों, धन्यवाद।